आज़ादी के बाद कोडरमा के प्रसिद्ध पर्यटन स्थल झरनाकुंड धाम में पहली बार पहुंचेगी बिजली, लोगों में खुशी का माहौल। कोडरमा जिले के पर्यटन स्थल के रूप में घोषित झुमरीतिलैया के झरनाकुंड धाम में आज़ादी के बाद पहली बार बिजली पहुंचेगी। महाशिवरात्रि से पहले यह धाम पूरी तरह से बिजली की रोशनी से जगमग हो जाएगा। इसे लेकर विद्युतीकरण का कार्य तेजी से किया जा रहा है। झुमरीतिलैया नगर परिषद क्षेत्र से सटे होने के बावजूद जंगली क्षेत्र में अवस्थित होने के कारण झरनाकुंड धाम तक विद्युतीकरण नहीं हो पा रहा था। झरनाकुंड समिति के अथक प्रयास से यहां तक विद्युतीकरण कार्य किए जाने को लेकर वन विभाग की ओर से एनओसी दिए जाने के बाद विद्युतीकरण का कार्य शुरू हो पाया है। झरनाकुंड धाम तक विद्युतीकरण के लिए पाँच किलोमीटर तक तार और पोल लगाए जा रहे हैं, जबकि विद्युतीकरण के लिए ट्रांसफार्मर भी लगा दिया गया है। झरनाकुंड धाम तक बिजली पहुँचने से यहाँ के लोग काफ़ी उत्साहित हैं। यहाँ पर पत्थर के रूप में भगवान भोले का शिवलिंग स्थापित है और यहाँ दूर दराज से श्रद्धालु भगवान भोले का जलाभिषेक करने पहुँचते हैं। हाल में ही झारखंड सरकार ने भी झरनाकुंड धाम को पर्यटक स्थल के रूप में घोषित किया है। समिति के अध्यक्ष मनोज चंद्रवंशी ने बताया कि समिति के अथक प्रयास से यहाँ तक बिजली पहुँच पाई है, जिससे उन्हें काफ़ी खुशी है। उन्होंने बताया कि जंगली क्षेत्र होने के कारण फॉरेस्ट क्लियरेंस नहीं मिल पा रहा था, लेकिन अब वन विभाग ने विद्युतीकरण की इजाज़त दे दी है। वहीं झरनाकुंड धाम के मुख्य पुजारी लाल बाबा ने कहा कि विद्युतीकरण के बाद अब रात में भी मांगलिक कार्य हो सकेंगे और श्रद्धालुओं के साथ साधु संत की आवाजाही भी बढ़ेगी। वहीं समिति के दूसरे सदस्यों ने कहा कि अब तक सोलर सिस्टम और जनरेटर के सहारे किसी तरह आयोजन होता था और जंगली क्षेत्र होने के कारण शाम के बाद भक्त नहीं आते थे, लेकिन अब रात में भी भक्तों का आना जाना हो सकेगा।
अंधेला में रहना पड़ता था। कोई भगत जगत भी नहीं आना चाहता था शाम के टाइम में। लाइन वाइन आ गया तो लेट तक के भी लोग भगत जगत आ रहे पूजा पाठ कर लेंगे। कोई कोई फ़ंक्शन कोई प्रोग्राम करते थे, बड़ा दिक्कत होता था।
कैसे चलता था उस समय?
उसी तरह छोटा सोलर से ही काम चलाते थे, छोटा लाइट से ही।
आज बिजली पहुँच रही है कितना आप कितना खुश हैं?
हम बहुत खुश हैं कि यहाँ के माने सभी लोग हमसे जागृत हो जाएँगे, सभी लोग आने जाने लगेंगे, भगत जगत यहाँ के बढ़ जाएँगे। शादी साथ संत साथ महात्मा भी बढ़ जाएँगे, शादी वगैरह भी होता है यहाँ, वो भी मैंने अपना हाँ शादी विवाह सब होता है, सब बहुत दिक्कत होता था।
रात में हो
लाइन वाइन हो गया तब शादी विवाह भी यहाँ बढ़ जाएगा सब। आगमन ज़्यादा हो गया है भगत लोग के। बाहर से साधु संत भी आते हैं, उनको भी दिक्कत होता था अपने साथ साथ। कम से कम ये तो हो जाएगा, आने जाने वाले के बढ़ जाएँगे यहाँ।
पुराना कमेटी लगी हुई थी, उनसे नहीं हो हो पाया, वो लोग भी अथक प्रयास किए। उसके बाद हम लगे 2016 से लगे तो आज हम इस जगह पर पहुंच पाए और फॉरेस्ट क्लियरेंस नहीं दे रहे थे।
क्या लगता है शिवरात्रि के पहले किस तरह का माहौल यहाँ पर हो जाएगा?
बहुत अच्छा रहेगा। पहले लोग अलाभुक लोग आते थे, बहुत भय लगता था, अब कोई डर भय नहीं लगेगा। हर पोल पर लाइट लगेगी और शिवरात्रि से पहले एक दिन पहले यहाँ बिजली जलेगी।
कितना प्रसिद्ध स्थल है ये और कहाँ कहाँ से लोग यहाँ आते हैं?
यहाँ पूरे झारखंड से लोग आते हैं और बहुत प्रसिद्ध है झरना कुंड धाम। अब ये पर्यटन स्थल घोषित हो गया है, हो गई है, सरकार इसको घोषित कर दिया गया।
बिजली पहुँच रही है, कितनी खुशी मिल रही है आप लोगों को?
बहुत खुशी मिल रही है, मेहनत रंग ला रही है।
मेहनत रंग
खास मैं बहुत अथक प्रयास किया इसमें छः साल, तब हमको फॉरेस्ट एनओसी दिए।
बिजली आने से खासकर हम कमेटी के लोग जो मेहनत किए हैं, वो अपने आप में सब कोई बहुत कोई उत्साहित हैं। और हम लोग कमेटी के लोग के साथ साथ पूरा गाँव के लोग, समाज के लोग बहुत ज़्यादा खुश हैं। और चूँकि झरना कुंड धाम जंगल के बीचों बीच पड़ता है तो लोगों को आने जाने में बहुत कठिनाई होती थी, डरते थे लोग। अब बिजली आने जाने से क्या हो गया कि लोग आराम से आ जाएंगे। लाइट तो चौबीस घंटा जलेगा। बिजली हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि हर खंभे में लाइट का व्यवस्था किया जाएगा, जिसके कारण से लोगों को आने जाने में कोई कठिनाई नहीं हो।
ऐसे कैसे चलता था जब बिजली यहाँ नहीं पहुँची थी तो क्या किस तरह से?
हम लोग चूँकि एक सोलर प्लेट भी लगाए थे और कोई तरह का त्यौहार या कोई फंक्शन होता था तो छोटा मोटा जनरेटर से, जनरेटर के सहारे चलता था। इसी तरह अब बिजली आने से बहुत ज़्यादा लोग उत्साहित हैं और उससे और भी काम हम लोग को बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.